तो भाई आज की वीडियो में मैं काफ़ी ज़्यादा ऑप्टिमाइजेशंस के बारे में बताने वाला हूँ आप सभी लोगों को, जिनको आप अगर अपने किसी भी लो एंड हाई एंड किसी भी कंप्यूटर लैपटॉप में करोगे ना तो आपको बहुत ही ज़्यादा सिग्निफिकेंट परफॉर्मेंस बूस्ट देखने को मिलने वाला है। यहाँ पर मैं बता दूँ आपको मतलब अपने लैपटॉप या कंप्यूटर को नॉर्मल चलाने में भी यहाँ पर बूस्ट देखने को मिलेगा, और अगर आप गेमिंग कर रहे हो तो तब तो आपको देखने को मिलने ही वाला है। समझ चुके होगे आप मेरी बात। लो एंड हाई एंड कोई भी है ज़रूर करना, क्योंकि अगर मैं भी, मेरे पास भी कोई हाई एंड कंप्यूटर या लैपटॉप होता तो मैं भी इसे ज़रूर करता। हालांकि मैं बता दूं इस टाइम पर मैं इन सभी ऑप्टिमाइजेशंस को प्रेजेंटली यूज़ कर रहा हूं पर्सनली। तो आप में से कुछ लोगों को पता होगा कि अभी मैंने थोड़े टाइम पहले अपने चैनल के ऊपर वीडियो पोस्ट की थी जिसमें मैंने GTA 5 को चलाया था अपने i3 processor वाले आठ साल पुराने लैपटॉप में, जिसमें एक टू जी बी का ग्राफिक्स कार्ड है, ठीक है। तो यहाँ पर जो टू जी बी का ग्राफिक्स कार्ड है वो एक एज है मेरे लैपटॉप के लिए, जो उसे मतलब थोड़ा सा डिफरेंट कर देता है बाकी सारे लैपटॉप से जो इसी स्पेक रेंज में आते हैं। तो भाई काफ़ी ठीक ठाक सा मेरे पास जीपीयू है जिसके साथ गेम्स काफ़ी चल जाती हैं। तो गाइज यहाँ पर मैं बता देता हूँ कि अगर आपका जो लैपटॉप है वो किसी भी गेम की मिनिमम रिक्वायरमेंट्स को फुलफिल करता है या थोड़ा बहुत नीचे भी है, मतलब स्लाइट सा डिफरेंस है, थोड़ा बहुत नीचे है मिनिमम रिक्वायरमेंट से, तब भी आप गेम्स को खेल पाओगे उन्हीं गेम्स को। तो वो अगर आप करना चाहते हो तो आप इस वीडियो को ध्यान से देखना, काफ़ी पेशेंटली आपको ये वीडियो देखनी पड़ेगी, तभी आपको ये समझ आएंगी चीज़ें, क्योंकि ये काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड चीज़ें हैं जो मैं अभी आपको बताने वाला हूँ। तो ये वाली वीडियो बेसिकली टारगेट होने वाली है विंडोज़ सेवन और उससे आगे वाली जो भी विंडोज़ हैं उन यूज़र्स के लिए, क्योंकि भाई इनमें जो भी प्रोसीजर रहता है वो सेम रहता है, तो आप इजीली कर पाओगे। मैं विंडोज़ टेन यूज़ करने वाला हूँ, हालांकि विंडोज़ इलेवन में काफ़ी ज़्यादा चेंजेस हुए हैं, इसकी वजह से हो सकता है कि कुछ चीज़ें यहाँ पर मैच ना करें, तो आप देख लेना अपने हिसाब से। लेकिन मैं विंडोज़ टेन यूज़ कर रहा हूँ और एट पॉइंट वन जो है और सेवन है विंडोज़, उसके ऊपर तो सब कुछ सेम ही रहने वाला है, नाइन्टी परसेंट तो रहेगा ही। तो भाई यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, एक बार आप ये पूरी वीडियो देख लो, उसके बाद सभी चीज़ों को इम्प्लीमेंट करना शुरू करना एक एक करके, मतलब फिर प्रोसीजर को फॉलो करना पूरा जो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो एक बार वीडियो पूरी देख लो। तो आपको डिस्क्रिप्शन में इस वीडियो की टाइम STAMPS भी मिल जाएंगी, तो आप डिस्क्रिप्शन से जाके देख सकते हो अगर आपको कोई भी सिलेक्टिव पार्ट देखना है इस वीडियो का। तो भाई यहाँ पर ये मत एक्सपेक्ट करना कि कोई भी लैपटॉप कोई भी गेम को चलाना शुरू कर देगा, आपको उस गेम के लिए कंपेटेबल हार्डवेयर चाहिए तभी आप गेम को चला पाओगे। तो जो भी गेम आपको चलानी है उसकी मिनिमम रिक्वायरमेंट्स आप सर्च करो गूगल के ऊपर, अगर आपका पीसी फुलफिल करता है तो आप ये वाली सभी ऑप्टिमाइजेशंस कर सकते हो, उसके बाद आपको काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस उस गेम के अंदर देखने को मिल जाएगी। तो भाई अब मैं आपको एक बेंचमार्क दिखा देता हूँ जिससे आपको पता चल जाएगा कि इस वीडियो में आपको क्या-क्या देखने को मिलने वाला है, कैसे परफॉर्मेंस बूस्ट की मैं बात कर रहा हूँ। तो भाई कुछ टाइम पहले मैंने अपने लैपटॉप के ऊपर GTA 5 चलाई थी, उसका मैं आपको बेंचमार्क दिखाता हूँ। आप देख सकते हो कि जब मैंने ऑप्टिमाइजेशन नहीं कर रखी थी तो गेम कुछ ऐसी चल रही थी, काफ़ी स्टटर हो रहा था और और भी काफ़ी चीज़ें थी। यहाँ पर आप GAMEPLAY देख के समझ सकते हो कि गेम सही से नहीं चल रही थी। लेकिन भाई जब मैंने ये सब ऑप्टिमाइजेशंस की जो आपको इस वीडियो में पता चलने वाली हैं, उसके बाद गेम काफ़ी स्मूथ चल रही थी और काफ़ी प्लेएबल हो चुकी थी, ठीक है। मतलब अभी भी मैं इस लैपटॉप के ऊपर ईजिली ये ऑप्टिमाइजेशंस के साथ खेल सकता हूँ।
गाइज ऑप्टिमाइजेशन शुरू करने से पहले मैं चाहता हूं कि आप सभी लोग एक Restore point क्रिएट कर लो, जिससे अगर कोई एरर वेरर आ जाए या आपको परफॉर्मेंस पसंद ना आए ऑप्टिमाइजेशन करने के बाद, तो उसको आप अल्टर या मतलब रीडू कर पाओ, ठीक है। उसके लिए आपको यहाँ पर सर्च करना है क्रिएट अ Restore point, और उसके बाद आपको कुछ ऐसी विंडो देखने को मिलेगी। यहाँ से आपको कुछ नहीं करना है, सबसे पहले कॉन्फ़िगर का बटन दबाना है, ठीक है। तो नीचे वाला कॉन्फ़िगर बटन दबाओ, यहाँ से आपको चार पाँच परसेंट सिलेक्ट कर लेना, तीन चार जी बी, ठीक है। तो इससे आपका काम चल जाएगा। यहाँ पर टर्न ऑन सिस्टम प्रोटेक्शन पे टिक हो, ठीक है। और उसके बाद आपको ओके पे क्लिक करना है, और क्रिएट पे क्लिक करने के बाद आपको नाम पूछेगा कोई, तो कोई भी नेम असाइन कर देना। उसके बाद आपको क्रिएट पे क्लिक करना है। मैं अभी नहीं करने वाला क्योंकि वो आगे प्रोसेसिंग शुरू हो जाएगी, तो आपको आइडिया लग गया है कि आपको क्रिएट कर लेना है ऐसे कुछ। तो अभी हम ऑप्टिमाइजेशन के बारे में भी बात कर लेते हैं। सो लेट्स बिगिन.
सबसे पहले आपको सेटिंग्स में आ जाना है, यहाँ पर अपडेट एंड सिक्योरिटी पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर चेक फॉर अपडेट्स कर लेना है एक बार, यहाँ से आपको पता चल जाएगा कि आपका सिस्टम अपडेटेड है या नहीं। उसके बाद भाई हमें प्राइवेसी वाले टैब में आना है, तो प्राइवेसी पे क्लिक करना सेटिंग्स में। सेटिंग्स खोल के यहाँ पर आपको जनरल में आ जाना है। इस टाइम हम विंडोज़ परमिशंस में हैं, यहाँ पर आपको जनरल में सब कुछ ऑफ कर देना है। यहाँ से जस्ट आपका डेटा उठाया जाता है जो माइक्रोसॉफ्ट के पास जाता है उसके बाद, ठीक है। स्पीच में ऑफ़ कर देना भाई स्पीच को, अगर आप नहीं यूज़ करते online speech recognition. Inking and typing personalisation भी ऑफ़ कर देना, ठीक है, अगर आप नहीं यूज़ करते तो। वैसे तो कोई भी नहीं करता होगा, I am damn sure 99% लोग नहीं करते। यहाँ पर डायग्नोस्टिक एंड फीडबैक में रिक्वायर्ड डायग्नोस्टिक कर देना, ठीक है। ऑप्शनल वाले में ज़्यादा डेटा जाता है तो यहाँ से आपका कम ही डेटा जाएगा और काफ़ी यहाँ से यूजेज बैकग्राउंड कम हो जाएगी आपके लैपटॉप या कंप्यूटर की। एक्टिविटी हिस्ट्री में दोनों चीज़ें ऑफ़ कर देना, ये जस्ट आपको ये बॉक्सेस अनचेक करने हैं, ठीक है। उसके बाद हम ऐप परमिशंस में आ चुके हैं। सबसे पहले लोकेशन है, लोकेशन ऑफ़ कर देना, कोई भी नहीं यूज़ करता होगा भाई, मुझे लगता है जहाँ तक ज़्यादातर लोग नहीं करते हैं लोकेशन यूज़ विंडोज़ में। तो उसके बाद कैमरा जो है मैंने पूरा ऑफ़ नहीं किया है यहाँ से, तो मैंने कुछ चीज़ों को यहाँ पर परमिशन दे रखी है, तो आप चेक कर सकते हो। अगर आप नहीं यूज़ करते कैमरा तो ऑफ़ कर देना। माइक्रोफोन भी मैंने टोटली ऑफ़ नहीं किया हुआ है, तो नीचे मैंने जाके सिलेक्ट किए हैं ऐप्स जो मैं चाहता हूँ कि मेरा माइक्रोफोन यूज़ करें और मुझे कोई दिक्कत नहीं है उनसे, तो आप भी कर लेना सिलेक्ट। वॉइस एक्टिवेशन ऑफ़ कर देना, और अगर ऑन होगी तो ऑफ़ कर देना, क्योंकि काफ़ी लोग नहीं यूज़ करते कोर्टेना वगैरह को। उसके बाद भाई यहाँ पर नोटिफिकेशंस ऑफ़ कर देना, ठीक है। उसके बाद बारी आती है अकाउंट इन्फो की, तो भाई अकाउंट इन्फो भी ऑफ़ कर देना। इससे भाई काफ़ी मतलब यहाँ पर ट्रैकिंग वैकिंग पीछे चलती रहती है आपके अकाउंट के साथ, तो भाई बंद कर दो, इससे प्राइवेसी बढ़ेगी आपकी। और उसके बाद कंटैक्ट्स आते हैं, भाई बंद करो कंटैक्ट्स को अगर आप नहीं यूज़ करते। कैलेंडर को भी बंद कर दो, यहाँ पर चेंज करके ऑफ अगर नहीं यूज़ करते। फ़ोन कॉल्स हो गया,
इसे भी ऑफ़ कर दो। उसके बाद कॉल हिस्ट्री भी ऑफ़ कर दो, मैंने तो कर रखी है क्योंकि भाई ये फ़ोन थोड़ी ना है, कंप्यूटर को एज अ फ़ोन थोड़ी यूज़ कर रहे हैं। तो अगर आप नहीं करते यूज़ तो भाई कर देना। यहाँ पर मैंने ईमेल भी ऑफ़ कर रखी है क्योंकि ईमेल मैं क्रोम से देख लेता हूँ भाई, जीमेल की सारी। उसके बाद भाई टास्क को ऑफ़ कर देना, ठीक है, इससे काफ़ी ट्रैकिंग वैकिंग पीछे से चलती रहती है। तो उसके बाद भाई रेडियोज़ वाला ऑप्शन ऑन रहने देना, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये मैं सोचा बता देता हूँ आपको। उसके बाद मैसेजिंग ऑफ़ कर देना, आप I don't think so use करते होगे तो ऑफ़ कर देना मैसेजिंग को, रेडियोज़ ऑन रहने देना है, ठीक है। उसके बाद अदर डिवाइसेस को भी ऑन रहने देना, अगर आप पेयर वेयर करते हो तो भाई कर, मतलब इसको ऑन छोड़ने में कोई बुराई नहीं है। उसके बाद बैकग्राउंड ऐप्स की जो ऑप्शन है, ठीक है, यहाँ पर आपको आ जाना है। यहाँ पर मैंने सब बंद कर रखे हैं, लेकिन अगर आप चाहो तो एक दो छोड़ सकते हो जो आपको इंपॉर्टेंट लगे, मैंने तो सब बंद किए, ठीक है। रिकमेंडेड है सब बंद कर दो, ऐप डायग्नोस्टिक ऑफ कर दो, ठीक है। इसके नीचे हमें कुछ नहीं करना है ज़्यादा, ठीक है। तो भाई मैं यहाँ पर बता दूँ, यहाँ पर आपकी मेमोरी जो यूजेज है वो इसके साथ काफ़ी ज़्यादा कम हो जाएगी, तो एक बार रीस्टार्ट कर लेना अपने लैपटॉप या कंप्यूटर को। उसके बाद भाई ऐप्स वाले सेक्शन में आना है आपको अपनी सेटिंग्स के, यहाँ से भाई जो भी आपको अनवांटेड लगते हैं ना ऐप्स, उनको अनइंस्टॉल कर देना भाई, जल्दी से जल्दी, मतलब करो भाई करो। उसके बाद भाई सर्च बार में डिस्क लिख के सर्च करना और डीफ्रैगमेंट एंड Optimis ड्राइव्स की ऑप्शन आएगी, यहाँ पर क्लिक करना है आपको, ओपन कर लेना है इसको। यहाँ पर आपको पार्टीशंस दिखेंगी आपकी डिस्क की, तो इनको एक एक करके Optimis कर लेना। अगर आपके पास हार्ड डिस्क है तभी करना है, एस एस डी हो तो फिर मत करना, ठीक है। और ये शेड्यूल ऑप्टिमाइजेशन की ऑप्शन को ऑफ ही रहने देना। उसके बाद भाई आपको विंडोज़ प्लस आर की प्रेस करनी है और यहाँ पर आपको टाइप करना है T E M P temp और एंटर कर देना है। यहाँ पर आपको टेम्परेरी फाइल्स देखने को मिलेंगी काफ़ी सारी, सबको सिलेक्ट करके डिलीट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना, ठीक है। इससे डिलीट हो जाएंगी ये सभी फर्जी फाइल्स। उसके बाद यहाँ पर आपको टाइप करना है फिर से एक बार परसेंटेज टेम्प परसेंटेज, ठीक है, टाइप करके एंटर मार देना और सबको सिलेक्ट करके इनको भी डिलीट कर देना है आपको। तो यहाँ पर जब आप डिलीट का बटन दबाओगे कुछ ऐसी ऑप्शन आ सकती है, तो आपको do this for all item select करके स्किप के बटन पर क्लिक कर देना है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फाइल्स होंगी वो ऑटोमेटिकली स्किप हो जाएंगी इसमें से। अब आपको फिर से विंडोज़ प्लस आर की दबा के टाइप करना है prefetch P R E F E T C H और यहाँ से भी सब कुछ डिलीट कर देना है। मैंने पहले से कर रखा है तो मैं शो नहीं कर सकता कुछ, लेकिन आप भी कर देना डिलीट। उसके बाद भाई अपना रिसाइकल बिन खोल लेना और यहाँ से अगर आपके पास कोई भी इंपॉर्टेंट फाइल है उसको रिस्टोर कर लेना और बाकी सबको डिलीट कर देना, ठीक है। जैसा मैं यहाँ पर कर रहा हूँ तो क्लियर कर लेना बस एक बार अपना रिसाइकल बिन। अभी आपको दिस पीसी खोल लेना है, ठीक है। उसके बाद जिस भी पार्टीशन में आपकी विंडोज़ इंस्टॉल्ड है ना उसकी प्रॉपर्टीज़ खोल लेनी है आपको। उसके बाद यहाँ पर डिस्क क्लीनअप के ऊपर क्लिक कर देना है आपको, ठीक है। उसके बाद कुछ प्रोसेसिंग होगी, उसके बाद आपको यहाँ पर जो भी बॉक्सेस हैं इनको टिक मार्क कर देना है। यहाँ पर आपका डाउनलोड्स फोल्डर भी हो सकता है और रिसाइकल बिन तो होगा ही, तो आप देख लेना उसमें कुछ इंपॉर्टेंट तो नहीं है, वो बाद में कहोगे कि भाई डिलीट हो गया है। उसके बाद ओके करके डिलीट फाइल्स कर देना।
ठीक है। यहाँ से आपका बहुत ज़्यादा मतलब जो लोड रहता है आपके सिस्टम के ऊपर वो कम हो जाएगा। यहाँ पर टूल्स पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पर चेक वाला बटन दबा देना है, इससे आपकी ड्राइव चेक हो जाएगी कि कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, अगर होगी तो फिक्स भी हो जाएगी प्रॉब्लम। उसके बाद भाई आपको टास्क मैनेजर में आना है, तो सर्च करो टास्क मैनेजर सर्च बार में। यहाँ पर आपको आ जाना है स्टार्टअप में। तो यहाँ पर आपके पीसी ड्राइवर जो हैं उनको छोड़ के और जो आप ऐप्स यूज़ करते हो उनको छोड़ के सब कुछ डिसेबल कर देना, ठीक है। एक बार फिर से आपको दबाना है विंडोज़ प्लस आर और टाइप करना है एम एस कॉन्फिग, ठीक है। उसको ओपन करो। अभी मैं आपको बताता हूँ यहाँ पर आपको क्या करना है। कुछ ऐसी इंटरफेस आपको देखने को मिलेगी। आपको आना है सर्विसेज वाले टैब में, यहाँ पर हाइड ऑल माइक्रोसॉफ्ट सर्विसेज पे टिक करना है आपको। उसके बाद जो भी आपके थर्ड पार्टी ऐप्स हैं ना उनकी जो सर्विसेज हैं उनको आपको हटा देना है। जैसे यहाँ पर कुछ गूगल क्रोम की थी, अगर आपके कुछ ड्राइवर्स वगैरह होंगे ना तो उनको मत करना, ठीक है। तो भाई अब हम कुछ कॉम्प्लेक्स सेटिंग्स के ऊपर आने वाले हैं, ठीक है। सबसे पहले दबाओ विंडोज़ प्लस आर और लिख दो फिर से एक बार एम एस कॉन्फिग, और यहाँ पर आपको बूट वाले टैब में आना है, एडवांस्ड ऑप्शंस, यहाँ पर नंबर ऑफ प्रोसेसर्स में मैक्सिमम जो भी है ना उसको सिलेक्ट कर लेना है आपको, ओके दबा देना है, अप्लाई कर देना है, ओके कर देना है, ठीक है। उसके बाद डिस्क्रिप्शन में एक पैक रहेगा, उसको डाउनलोड करना, एक्सट्रैक्ट कर लेना, ठीक है। एक फोल्डर बन जाएगा, तो फोल्डर जो बन जाएगा उसको आपको ओपन करना है और जिप फाइल आप डिलीट भी कर सकते हो। यहाँ पर ये रजिस्ट्री वाला सबसे पहले आपको फोल्डर ओपन कर लेना है, उसके बाद रजिस्ट्री वाला डॉक्यूमेंट ओपन कर लेना है। अभी आपको सर्च बार में टाइप करना है R E G E D I T, ठीक है। सर्च करो, उसके बाद रजिस्ट्री एडिटर खुल जाएगा। ऊपर जो इसकी नेविगेशन बार है इसको क्लियर कर देना है, ठीक है। और यहाँ से फर्स्ट जो लाइन है ना इसको कॉपी करना है सबसे पहले आपको डॉक्यूमेंट से, और यहाँ पे पेस्ट करके एंटर मार देना है, ठीक है। और जब आप एंटर कर दोगे यहाँ से जो फोर्थ नंबर वाला यहाँ पर गे, गेम डी वी आर इनेबल वाला ऑप्शन है उस पर क्लिक करना है आपको, और यहाँ से आपको मॉडिफाई करके ज़ीरो वैल्यू कर देनी है, वन होगी ज़ीरो कर देना आप, ठीक है। फिर से नेविगेशन वाली जो बार है उसको क्लियर करना है, सेकंड वाली लाइन को यहाँ पर कॉपी करना है, पूरी कॉपी करना, और कॉपी करने के बाद फिर से पेस्ट करो, एंटर मार देना है इसके बाद आपको। और यहाँ से सबसे नीचे वाली जो वैल्यू है ना इसकी, यहाँ से सबसे नीचे वाली वैल्यू यहाँ पर आपको क्लिक करना है मॉडिफाई पे, और उसके बाद आपको यहाँ से ज़ीरो वैल्यू करके ओके कर देना है, ठीक है। इससे भी गेमिंग परफॉर्मेंस अच्छी हो जाती है, ठीक है। समझ चुके होगे आप मेरी बात। इसके बाद याद से भाई मतलब रीस्टार्ट कर लेना अपने कंप्यूटर को, रीस्टार्ट करना काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा यहाँ पर। उसके बाद आपको फिर से सॉफ्टवेयर वाला सेक्शन खोलना है और यहाँ पर मेमोरी डक्ट खोलना है, और यहाँ से अगर आपका थर्टी टू बिट सिस्टम है तो थर्टी टू बिट खोलना, मैं सिक्सटी फोर बिट वाला खोल रहा हूँ क्योंकि मेरा सिक्सटी फोर बिट सॉफ्टवेयर है। यहाँ से आपको टास्क मैनेजर मैं खोल के दिखा देता हूँ। यहाँ से आप अपनी मेमोरी को कम कर सकते हो, मेमोरी यूजेज को। तो आपको जस्ट क्लीन मेमोरी पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हो साइड में कितनी ज़्यादा मेमोरी मेरी क्लियर हो चुकी है। और गाइज़ इससे कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है, मैं इसे मतलब रेगुलर बेसिस पे यूज़ कर रहा हूँ तो तभी बता रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद सेकंड नंबर वाले सॉफ्टवेयर पे क्लिक करना है, उसको इंस्टॉल करना है। इसका नाम है पार्क कंट्रोल, ठीक है। आप जैसे किसी भी सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करते हो बस नेक्स्ट नेक्स्ट दबा के आप इसको भी इंस्टॉल कर सकते हो। मैं अभी नहीं करने वाला क्योंकि मैंने ऑलरेडी कर रखा है, ठीक है। तो मैं अभी इसे मिनिमाइज़ करके पार्क कंट्रोल सर्च करता हूँ और पार्क कंट्रोल को एक्चुअली ओपन कर लेता हूँ। तो जब आप ओपन कर लोगे इंस्टॉल के बाद कुछ ऐसा दिखेगा। यहाँ से भाई आपको क्या करना है, यहाँ पर पावर प्लान में जाके यहाँ पर बिटसम हाईएस्ट परफॉर्मेंस को सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि सब कुछ हंड्रेड परसेंट पे होनी चाहिए, सभी कोर्स हंड्रेड परसेंट पे, ठीक है। तो इससे काफ़ी परफॉर्मेंस बूस्ट आपको देखने को मिलेगा और सबको हंड्रेड परसेंट करने के बाद ओके दबा देना, ठीक है। उसके बाद फिर से पैक को खोल लो, यहाँ पे सॉफ्टवेयर पर फिर से क्लिक करो। उसके बाद एक और सॉफ्टवेयर है क्विक सीपीयू, ठीक है। ये ज़्यादातर ऑप्टिमाइजेशन आपको एक ही बार करनी पड़ेंगी, ठीक है, बार बार नहीं कि जब भी खोलोगे कंप्यूटर लैपटॉप तभी करनी पड़ेंगी। बस इसको इंस्टॉल कर लो, ईजिली हो जाएगा, जैसे मैंने किया है। जस्ट नेक्स्ट नेक्स्ट और फिनिश दबाना है भाई, ईजिली हो जाता है। आप सभी लोग को पता ही है ये सॉफ्टवेयर कैसे ईजिली इंस्टॉल हो जाते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर टर्बो बूस्ट इंडेक्स को हंड्रेड पर लेके जाना है। यहाँ पर ये अराउंड ट्वेंटी परसेंट रहता है तो हंड्रेड पर ले जाना और यहाँ पर फ्रीक्वेंसी स्केलिंग इंडेक्स को भी हंड्रेड पे ले जाना और ओके दबा देना है, ठीक है। तो भाई जी टी ए फोर और फाइव वाले काफ़ी बंदे मुझसे रिक्वेस्ट कर रहे थे कि स्पेसिफिक ऑप्टिमाइजेशन बताऊँ उनको कोई। तो यहाँ पर जी टी ए फोर जो है भाई उसकी ऑप्टिमाइजेशन मैं दे चुका हूँ अभी इस पैक में ही। जी टी ए फोर वाला फोल्डर खोलना, कमांड लाइन है इसमें एक, तो आपको नेविगेट करना है आपके लैपटॉप या कंप्यूटर में जो भी जी टी ए फोर का फोल्डर है उसमें। उसमें अगर पहले से कोई कमांड लाइन है तो उसे डिलीट कर देना, मेरे में है तो मैं डिलीट कर रहा हूँ। उसके बाद आपको क्या करना है कि भाई उठानी है कमांड लाइन और पेस्ट कर देनी है, ठीक है। तो यहाँ पर पेस्ट कर दो, इससे आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। तो भाई जो जी टी ए फाइव वाले बंदे हैं उनके लिए भी यहाँ पर एक ट्रिक है। तो आपको क्या करना है, डॉक्यूमेंट्स वाला फोल्डर यहाँ से खोलना है, यहाँ से स्टार्ट मेन्यू से खुल जाएगा। तो डॉक्यूमेंट्स वाला फोल्डर खोलने के बाद आपको रॉकस्टार गेम्स में जाना है, उसके बाद जी टी ए फाइव वाला फोल्डर खोलना है, ठीक है। और यहाँ पर सेटिंग्स पे डबल क्लिक नहीं करना है आपको, ठीक है। डबल क्लिक करोगे तो कुछ ऐसी इंटरफेस खुल जाती है इंटरनेट एक्सप्लोरर की, तो वो नहीं चाहिए आपको। यहाँ पर राइट क्लिक करके और ओपन विद नोटपैड करना है, ठीक है। नोटपैड से इसको खोलना है। अगर आपका हार्डवेयर बहुत ज़्यादा कमज़ोर है ना तो ऐसा करना, दूसरी तरफ जो मैंने यहाँ पर कॉन्फ़िग दे रखी है जी टी ए फाइव वाले फोल्डर में, उसको आपको कॉपी कर लेना है, पूरा कॉपी कर लो। कॉपी करने के बाद आपको क्या करना है अभी मैं बताता हूँ। यहाँ से आपको सिलेक्ट करना शुरू करना है जो ऑफिशियल, ऑफिशियल फाइल है ना, ठीक है, जी टी ए फाइव के फोल्डर में। तो आपको क्या करना है, यहाँ से आपको नीचे वाली तीन लाइंस को छोड़ के सब कुछ रिप्लेस कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पर ये तीन लाइनों को रहने देना, ठीक है। ये वीडियो कार्ड डिटेल्स हैं आपकी। तो भाई ये जी टी ए फोर और फाइव वाली जो अभी मैंने ट्रिक बताई है, बिल्कुल लो एंड हार्डवेयर जो लोगों का है उनके लिए यही आपकी आखिरी उम्मीद है। इसके आगे भाई गेम नहीं चलेगी, ठीक है, अगर इन सेटिंग्स के बाद भी ना चली तो। तो भाई जिनके पास नवीडिया का ग्राफिक्स कार्ड है, आप अपना नवीडिया कंट्रोल पैनल एक बार खोल लो। अभी मैं सिंपल सी सेटिंग बता रहा हूँ, शायद आपने ऑलरेडी की हो। आपको क्या करना है, गेट फिजिक्स कॉन्फ़िगरेशन वाला जो ऑप्शन है उसको क्लिक करना है और यहाँ पर अपना जो डेडिकेटेड ग्राफिक्स कार्ड है उसको सिलेक्ट कर लेना है। मेरा है जी फोर एट ट्वेंटी एम तो मैंने उसको कर लिया है। तो यहाँ पर आपको उसके बाद मैनेज थ्री डी सेटिंग्स में भी हाई परफॉर्मेंस नवीडिया प्रोसेसर को सिलेक्ट कर लेना है। इससे आपको काफ़ी फ़ायदा होगा क्योंकि आपका जो प्रोसेसर है, ग्राफिक्स प्रोसेसर, वो प्राइमरी चलना शुरू हो जाएगा। गाइज एक और बहुत तगड़ी ऑप्टिमाइजेशन के बारे में बताता हूँ अभी आपको। एडवांस सिस्टम सेटिंग सर्च करना है, सर्च बार में एंटर मार देना है। उसके बाद यहाँ पर फिर से एक बार सेटिंग्स पे क्लिक करना है, ऊपर एडवांस पे क्लिक करना है जैसे मैं कर रहा हूँ, और यहाँ पर ध्यान रखना कि प्रोग्राम्स बटन चेक हुआ हो। उसके बाद आपको चेंज पे क्लिक करना है और automatically manage paging file size for all drives को अनचेक कर देना है। नीचे जिस भी ड्राइव में आपकी विंडोज़ इंस्टॉल्ड है उसको क्लिक करना है, सिलेक्ट करना है, कस्टम साइज़ पे क्लिक करना है आप लोगों को। तो यहाँ पर आपको वन ज़ीरो टू फोर एंटर कर देना है, मैक्सिमम साइज़ और इनिशियल साइज़ दोनों में, और सेट कर देना है। उसके बाद भाई आपको ड्राइव वाले सेक्शन में फिर से आ जाना है और यहाँ से एक ऐसी ड्राइव को सिलेक्ट करना है जिसमें कोई भी प्रोग्राम इंस्टॉल्ड ना हो, ठीक है। डेटा हो सकता है उसमें लेकिन प्रोग्राम फाइल्स नहीं होनी चाहिए। उसके बाद आपको क्या करना है, कैलकुलेटर लिख के सर्च करना है और कैलकुलेटर को खोल लेना है और यहाँ पर आपको एंटर करना है वन ज़ीरो टू फोर, ठीक है। इस नंबर को आपके सिस्टम में जितनी रैम है ना आपको उससे मल्टीप्लाई कर देना है। जैसे मेरी फोर जी बी है तो मैं फोर से कर रहा हूँ, और इस वाले नंबर को आपको मल्टीप्लाई करना है वन पॉइंट फाइव से, और जितना भी नंबर ऑब्टेन होगा ना वो आपको यहाँ पर एंटर कर देना है इनिशियल वैल्यू में और मैक्सिमम वैल्यू में, दोनों जगह मतलब एंटर कर देना है और सेट के ऊपर क्लिक कर देना है और ओके कर देना है। इसके बाद आपकी वर्चुअल मेमोरी सेट हो जाएगी। अभी भाई हम बात कर चुके हैं सभी ऑप्टिमाइजेशंस के बारे में सॉफ्टवेयर से रिलेटेड जो मैं आपको बताना चाहता था, लेकिन अब मैं बात करने वाला हूँ प्रैक्टिकल ऑप्टिमाइजेशन, मतलब जो हार्डवेयर रिलेटेड ऑप्टिमाइजेशंस हैं वो क्या हैं भाई, ठीक है। तो भाई सबसे पहले तो मैं आपको बता दूँ, अगर आप लैपटॉप यूज़ करते हो और उसके ऊपर गेमिंग करते हो ना, तो भाई मैं आपको मतलब बहुत ही ज़्यादा रिकमेंड करता हूँ कि अपने लैपटॉप की बैटरी को निकाल दो और जो आपका लैपटॉप है उसका चार्जर प्लग इन करके डायरेक्ट पावर पर खेलो भाई, इससे बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है। मैं मतलब खुद एक्सपीरियंस कर चुका हूँ इस चीज़ को, मेरे कुछ सब्सक्राइबर्स भी हैं जो इस चीज़ को एक्सपीरियंस कर चुके हैं। तो भाई बहुत ही तगड़ी चीज़ है, क्योंकि भाई मेरी नज़र में तो बैटरी जो है ना एक लैपटॉप की, वो एक बॉटल नेक है। आपकी जो भी हार्डवेयर है आपके पास उसके लिए आपकी बैटरी बॉटल नेक है, ये बात आप समझ लेना। उसके बाद भाई मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप अपना लैपटॉप या कंप्यूटर है जो भी है उसे क्लीन कर लो, हो सकता है तो अंदर से भी क्लीन कर लो, उसके इंटरनल्स भी। लेकिन भाई मैं आपको रिस्क लेना रिकमेंड नहीं करूंगा। अगर आपको नहीं पता इंटरनल्स के बारे में तो किसी एक्सपर्ट से आप क्लीन करवा सकते हो। भाई यहाँ पर मैं बता देता हूँ आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है क्लीनिंग से। अगर आपके पास डेस्कटॉप है कोई तो भाई क्लीन कर लेना अंदर से, उससे आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। तो भाई अगर आपने अभी तक मुझे Instagram पे फॉलो नहीं किया है तो भाई जाके डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से कर लो फॉलो, ठीक है, कर लो भाई, मतलब फॉलो कर लो, आपको आईडी दिख रही होगी। और चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना भाई, बहुत ज़्यादा मेहनत से मैंने ये वीडियो बनाई है, ऑलमोस्ट एक महीना लग गया मुझे, और इसकी रिसर्च तो मैं मतलब पिछले साल से कर रहा हूँ और इन सभी चीज़ों की। तो भाई मतलब लाइक कर देना वीडियो एक बार अगर अच्छी लगी है।
तो भाई मतलब करो ऑप्टिमाइजेशन और मतलब देखो कैसी परफॉर्मेंस देखने को मिलती है आपको। कमेंट्स में आके वापस आके बताना है आपको मुझे कैसी परफॉर्मेंस बूस्ट आपको देखने को मिली है। और अभी मैं चलता हूँ भाई, जल्दी मिलूंगा आपको एक और नई ब्रांड न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।